एक अप्रैल से नए लेबर लॉ लागू होने वाले हैं। इसमें 4 डेज वर्किंग जैसे मन भावन नियमों के साथ साथ सैलरी रिस्ट्रक्चरिंग जैसे दिक्कत देने वाले नियम भी हैं। तो चलिए आपको Aasan Bhasha Mein समझाते हैं श्रम कानून में होने जा रहे बदलाव के बारे में और इसके चलते क्या-क्या बदल जाने वाला है मेरे यानी सौरभ के साथ। पहले CTC का फंडा समझ लीजिए। अगर आप प्राइवेट नौकरी पेशा हैं तो आपको पता ही होगा कि जितना आपका CTC यानी कि कॉस्ट टू कंपनी बनता है उससे कुछ कम सैलरी आपके अकाउंट में क्रेडिट होती है। ऐसा क्यों? अगर आप जानते हैं तो ठीक, नहीं तो लल्लन के उदाहरण से हम इसे समझ लीजिए। लल्लन की जब पहली नौकरी लगी तो उसे कहा गया कि तुम्हारी CTC तीन लाख साठ हजार रुपए होगी। उसने हिसाब लगाया कि इस हिसाब से तो अकाउंट में हर महीने करीब तीस हजार रुपए क्रेडिट होने चाहिए। तो जब लल्लन की पहली सैलरी आई तो वो कुछ कम निकली। उसने पर्याप्त गुणा भाग लगाया, लेकिन उसने किसी से कुछ नहीं कहा क्योंकि ये उसका पहला महीना था और उसने ठीक एक तारीख को ज्वाइन भी नहीं किया था। फिर आया अगला महीना। इस महीने उसने पूरे 31 दिन काम किया था, ऑफ कोर्स वीकेंड और छुट्टियों को छोड़कर। लेकिन अब की बार जब उसे बैंक का मैसेज आया तो पता लगा कि चौबीस हजार सात सौ बीस रुपए ही उसके अकाउंट में क्रेडिट हुए हैं। अब लल्लन से रहा नहीं गया, वो एचआर के पास गया। एचआर ने उसे समझाया, बोले CTC का फुल फॉर्म है कॉस्ट टू कंपनी, मतलब आपको रखने में कंपनी के जितना खर्च हो रहा है, मतलब इसी तीस हजार रुपए में आपके बैंक अकाउंट में जमा होने वाले रुपए तो हैं ही, इसी में आपका इनकम टैक्स डिडक्शन भी है, इसी में हेल्थ इंश्योरेंस का मासिक प्रीमियम भी है, इसी में आपको वो अमाउंट भी है जो सब्सिडाइज मील के एवज में कटता है। अब लल्लन को समझ में आ गया था। आगे जब उसे नई कंपनी का ऑफर लेटर मिला तो उसने CTC तो देखा ही, एचआर से ये भी पूछ लिया इन हैंड कितना मिलेगा ये बताइए। अब थोड़ा इन हैंड सैलरी का हिसाब किताब समझ लीजिए। इस इन हैंड सैलरी मतलब कितने रुपए अकाउंट में ट्रांसफर होंगे ये होता है, लेकिन इसमें कई पेज होते हैं। लल्लन ने जब अपना ऑफर लेटर देखा तो उसमें सैलरी के कई कंपोनेंट थे, जैसे basic salary, house allowance, performance linked incentive आदि आदि। हालांकि उसने शुरू में इन चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया था, मतलब था तो सिर्फ अकाउंट में क्रेडिट होने वाले चौबीस हजार सात सौ बीस रुपयों से। लेकिन फिर फरवरी मार्च का महीना आया, इनकम टैक्स रिटर्न भरने की कवायद शुरू हुई, तब ललन को पता चला कि इनकम टैक्स कितना बनेगा। ये सिर्फ इस पर डिपेंड नहीं करता कि कितनी सैलरी है, बल्कि इस पर भी निर्भर करता है कि सैलरी स्ट्रक्चर कैसा है, सैलरी के क्या-क्या मद या कंपोनेंट है, बेसिक कितना है और महंगाई भत्ता कितना। बाकी बातों के अलावा उससे मोटा माटी पता चला कि सैलरी में जितना ज़्यादा बेसिक वाला कंपोनेंट होगा उतना ज़्यादा टैक्स उसे देना पड़ेगा, क्योंकि बाकी का सैलरी स्ट्रक्चर कर्मचारियों की टैक्स सेविंग्स को ध्यान में रखकर बनाया जाता है और जितने ज़्यादा बाकी कंपोनेंट उतनी ज़्यादा टैक्स सेविंग।
बेसिक सैलरी में कम अमाउंट हो तो खाते में कम सैलरी आती है, लेकिन कंपनी का इसमें एक फायदा और भी होता है। प्रोविडेंट फंड यानी PF का कंट्रीब्यूशन चाहे कर्मचारी का हो या कंपनी का, बेसिक सैलरी के आधार पर ही कैलकुलेट होता है। सामान्यतः कंपनी तो चाहेगी कि PF में उसकी तरफ से कम से कम रकम जाए और यूं बेसिक सैलरी कम रखना चाहेगी। CTC और सैलरी कंपोनेंट को समझने के बाद आप खबर पर वापस आते हैं। श्रम कानूनों में सुधारों को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने दो दर्जन से ज्यादा श्रम कानूनों को मिलाकर उन्हें चार कोड में बांट दिया है। यह है पहला व्यावसायिक सुरक्षा यानी कि Occupational safety code, दूसरा है स्वास्थ्य और कार्य की स्थितियां यानी कि health and working conditions code, तीसरा है औद्योगिक संबंध यानी कि Industrial Relations Code और चौथा है सामाजिक सुरक्षा यानी कि सोशल सिक्योरिटी कोड। लेकिन इन्हें लागू करने के लिए नियमों को अधिसूचित करने की आवश्यकता थी। सोशल सिक्योरिटी कोड 2019 में ही पारित हो गया था। बाकी तीन कोड्स को 2020 आते आते मंजूरी मिल गई और अब मंत्रालय ने इनके नियमों को अंतिम रूप दे दिया है। ये चूंकि इन कानूनों के पुराने नियमों से ही हैं, इसलिए सभी पर बात करने के बजाय सिर्फ बड़े बदलावों पर बात करते हैं। सबसे पहले सैलरी रिस्ट्रक्चर की बात। एक बार कोड लागू होने के बाद कंपनियों को सैलरी स्ट्रक्चर रीस्ट्रक्चर करना होगा। क्यों? क्योंकि नए नियमों के तहत सभी भत्ते जैसे छुट्टी यात्रा, एलटीए, घर का किराया, ओवरटाइम और कन्वेंस यात्री भत्ता को CTC के 50% पर कैप करना होगा। मतलब बेसिक वाला कंपोनेंट CTC का 50% या अधिक होना जरूरी होगा। और इसके क्या मायने हैं ये तो आप ऊपर लल्लन के उदाहरण से समझ ही गए होंगे। अब बात ग्रेच्युटी की। जो फिक्स्ड टर्म कॉन्ट्रैक्ट पर काम करने वाले कर्मचारी हैं उन्हें कित उतने दिनों के प्रो रेटा आधार पर ग्रेच्युटी मिलेगी जितने दिनों का कॉन्ट्रैक्ट है। प्रो रेटा मतलब अगर फिक्स्ड टर्म कॉन्ट्रैक्ट छह महीने या सवा साल का है तो आप स्क्रीन पर दिख रहे समीकरण में y के स्थान पर क्रमशः 0.5 या 1.25 डालकर ग्रेच्युटी कैलकुलेट कर सकते हैं। स्क्रीन पर क्या दिख रहा है आपको? G is equal to fifteen into N into Y divided by twenty six, जहां G is equal to gratuity है, N का मतलब अंतिम सैलरी का बेसिक, महंगाई भत्ता प्लस करते हैं कंपोनेंट और y is equal to कुल वर्ष हुआ। सीजनल वर्कर्स को हर सीजन में सात दिन की सैलरी के बराबर ग्रेच्युटी मिलेगी। सीजनल वर्कर्स कौन? हो सकता है पटाखे बनाने वाली कंपनी को हर साल दिवाली के दौरान ज्यादा कर्मचारी चाहिए हों। ये सब केवल कुछ महीनों के लिए काम करेंगे ऐसे लोग। अब बात करते हैं 4 डेज वर्किंग की। लेबर कोड्स के नए प्रस्तावित नियमों के जरिए सरकार ने स्पष्ट किया है कि कंपनी और कर्मचारी आपसी सहमति से सप्ताह में चार कार्य दिवस को का विकल्प भी चुन सकते हैं। मतलब हफ्ते में 48 घंटे काम करना है तो चार दिन बारह-बारह घंटे की शिफ्ट में काम कर सकते हैं, बाकी तीन दिन छुट्टी।
अब बात करते हैं महिलाओं के वास्ते क्या है। नए नियम लागू होने के बाद महिलाएं कंपनियों में सभी प्रकार की जॉब करने की हकदार बन सकेंगी। यदि उनसे खतरनाक माने जाने वाले काम करवाने की जरूरत होगी तो कंपनी को पहले सुरक्षा के पर्याप्त उपाय सुनिश्चित करने होंगे। अब बात करते हैं हायर एंड फायर की। Industrial Relations Code के तहत 300 या उससे कम कर्मचारियों वाली कंपनियों को शट डाउन करके सभी कर्मचारियों को निकालने की छूट मिल सकती है। इसके लिए उन्हें सरकार की अनुमति की जरूरत नहीं होगी। अभी 100 की लिमिट है, मतलब कंपनी में 100 से ज्यादा कर्मचारी काम करते हैं तो कंपनी बंद करने से पहले सरकार से अनुमति एक शर्त है। और अंत में दफ्तर या फैक्ट्री में काम करने के दौरान कर्मचारियों को ज़्यादा सुरक्षा देने के लिए भी नियम बनाए गए हैं। व्यावसायिक सुरक्षा कोड यानी कि Occupational safety code और स्वास्थ्य व कार्य की स्थितियां कानून यानी कि health and working conditions code में इसके प्रावधान प्रस्तावित हैं। आपके लिए लंबी चौड़ी रिसर्च लेकर आए थे हमारे साथी दर्पण, इसमें उनकी मदद की थी हमारी हमारे साथ इंटर्नशिप कर रही मीनल ने। आप देख रहे थे The Lallantop.